जिसमें हम मॉडर्न हिस्ट्री complete कर चुके हैं और आज हम मध्यकालीन इतिहास complete करेंगे। इस बुक में मध्यकालीन इतिहास बहुत ही शॉर्ट में, बहुत ही अच्छे तरीके से, कॉम्पैक्ट तरीके से दिया हुआ है, जिसको पढ़ने पर आपका बिहार का मॉडर्न मिडेवल हिस्ट्री लगभग में complete हो जाएगा। और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, जिस तरह एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले मैं बता दूं, अगर आपने मॉडर्न का नहीं पढ़ा है तो उसको जाके आप ज़रूर पढ़ें मॉडर्न हिस्ट्री, उसके क्वेश्चन प्रैक्टिस भी complete हो चुके हैं। मिडेवल पढ़ेंगे, उसके बाद इसका क्वेश्चन इसी Video में complete कर लेंगे हम लोग, ओके। इसके बाद बिहार का एंशिएंट हिस्ट्री और ज्योग्राफी उसके बाद complete करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। बिहार के मध्यकालीन इतिहास के अंतर्गत हम लगभग बारहवीं सदी के मध्य से लेकर सत्रहवीं सदी तक के घटनाओं को शामिल करते हैं। इसका आरंभ बिहार में तुर्कों के आगमन से होता है, जबकि अंत यूरोपियों के आगमन से होता है। जब बिहार में तुर्क लोग आते हैं तो बिहार की मिडेवल हिस्ट्री शुरू हो जाती है, और जब बिहार में अंग्रेजी लोगों का लोग आगमन होता है तो उसके बाद मिडेवल हिस्ट्री बिहार की ख़त्म हो जाती है। सबसे पहला है सल्तनत काल में बिहार। बिहार को जीतने वाला प्रथम मुस्लिम विजेता बख्तियार खिलजी को माना जाता है। वस्तुतः उसने बारहवीं सदी के अंत तक तथा तेरहवीं सदी सदी के प्रारंभ के मध्य में बिहार पर आक्रमण किया था। इतिहासकारों के अनुसार बख्तियार खिलजी ने ओदंतपुरी तथा नालंदा विश्वविद्यालय का विनाश किया। बख्तियार खिलजी के समय बिहार शरीफ तुर्क शासन का प्रमुख केंद्र था। जो बिहार शरीफ है, बिहार के मैप में अगर आप देखेंगे, यहाँ पर आपको बिहार शरीफ दिखेगा, तो वो बख्तियार खिलजी के समय में तुर्क शासन का प्रमुख बिहार शरीफ को ही था। इस समय तक पटना मूल मुख्य रूप से बिहार की राजनीति का केंद्र नहीं बना था, वो शेरशाह सूरी के समय में बनेगा। और एंशिएंट हिस्ट्री में हम क्या देखते हैं कि पहले राजगीर रहता है और राजगीर के बाद पाटलिपुत्रा और वैशाली कुछ दिन के लिए था, उसके बाद राजगीर के बाद मूलतः कौन सा बन जाता है, पाटलिपुत्र बन जाता है राजनीतिक केंद्र। लेकिन मध्यकाल में बिहार शरीफ जो है वो रहेगा, उसके बाद आ, उसके बाद फिर पटना का स्थान आता है बाद में जाके। पटना का पटना नाम ही तुर्क सूरी द्वारा दिया गया था, शेरशाह सूरी के द्वारा। बख्तियारपुर शहर का संस्थापक बख्तियार खिलजी को ही माना जाता है। इसने स्वयं विजित तात्कालिक प्रदेशों की राजधानी लखनौती लक्ष्मणवटी को बनाया था। बख्तियार के जो इसके द्वारा विजित प्रदेश थी उसकी राजधानी किसको बनाया था, लखनौती, जिसका लक्ष्मणवटी नाम था। बख्तियार खिलजी ने मिथिला क्षेत्र के कर्नाट वंशीय शासक नरसिंह देव तथा जयनगर के गुप्त शासकों को भी अपनी अधीनता स्वीकार करवाई थी। जयनगर जो है नेपाल बॉर्डर के पास में और मिथिला का क्षेत्र यानी कि उत्तरी बिहार का क्षेत्र हो गया, तो उसके जो शासक थे ना कर्नाट वंश के नरसिंह देव, उनको हराया था और जयनगर के गुप्त शासकों को भी इसने हराया था। बख्तियार खिलजी की हत्या उसके ही अधिकारी अली मर्दान खिलजी ने कर दी थी। 1225 में इल्तुतमिश ने बिहार शरीफ तथा बाढ़ एक जगह है पर अधिकार कर लिया, बाढ़ पटना के पास जगह है। इस दौरान उसने बिहार के शासक हिसामुद्दीन इवाज को राजमहल की पहाड़ियों में हराया था। किसको हराया था? बिहार का शासक कौन था? इवाज। इसको किसने हराया था? इल्तुतमिश ने हराया था।
राजमहल की पहाड़ियों में, यानी कि भागलपुर और बंगाल का जो इलाका है, भागलपुर का बंगाल के साथ जो सीमा लगता है, भागलपुर बंगाल का इलाका, वहाँ पर उसको हराया था। भागलपुर का बंगाल के साथ सीमा लगता है? कंफर्म हो ये? बिहार के किन किन जिलों का सीमा लगता है बंगाल के साथ? भागलपुर की सीमा नहीं लगती है। किन किन का लगता है? किशनगंज सबसे पहले चले जाओ, उसके बाद आ जाओ पूर्णिया, उसके बाद कटिहार, इन्हीं तीनों का तो लगता है ना। अगर मैं गलत हूँ तो मुझे करेक्ट करना, इन्हीं तीनों का लगता है। ओके, तो चलो आगे बढ़ते हैं। इवाज को राजमहल की पहाड़ियों में हराया था। मलिक अलाउद्दीन जानी को इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार नियुक्त किया था। मलिक अलाउद्दीन जानी को इल्तुतमिश ने प्रथम सूबेदार नियुक्त किया था। ये सभी नोट करने वाले पॉइंट्स हैं, एक जगह नोट्स बना लो ताकि अगली बार आपको नोट्स से रिवीजन हो जाए। बारह सौ उनतीस तीस में बिहार तथा बंगाल को पुनः विभाजित कर दिया गया। बारह सौ उनतीस तीस में उल्लेखनीय है कि मलिक जानी के बाद इल्तुतमिश के पुत्र नसीरुद्दीन महमूद ने अवध, बिहार तथा लखनौती बंगाल को एक कर दिया था। सैफुद्दीन ऐबक एवं तुगन, तुगान खां भी इल्तुतमिश के द्वारा ही बिहार का सूबेदार बने थे, है ना। और इसका PDF चाहिए हो तो आप ग्रुप ज्वाइन कर लेना Telegram पर, वो मिल जाएगा वहाँ पर आपको PDF। अगला है कि सैफुद्दीन ऐबक एवं तुगान खां भी इल्तुतमिश के द्वारा ही बिहार के सूबेदार बनाए गए थे, इल्तुतमिश के शासनकाल में ही। इल्तुतमिश से पहले कौन था दिल्ली सल्तनत का शासक? तो ऐबक था। ऐबक के बाद इल्तुतमिश बनेगा और इसको क्या कहा जाता है? गुलाम वंश है, ये गुलाम वंश है। ओके, अलाउद्दीन खिलजी ने बारह सौ संतानवे ईस्वी में दरभंगा के राजा शक्र सिंह के विरुद्ध शेख मोहम्मद इस्माइल के नेतृत्व में सैनिक अभियान भेजा था अलाउद्दीन खिलजी ने, जिसमें शक्र सिंह पराजित हुआ। उसने अलाउद्दीन से समझौता कर लिया था। दरभंगा का महाराजा था ये। गयासुद्दीन तुगलक ने तेरह सौ चौबीस ईस्वी में बंगाल अभियान से वापसी के दौरान कर्नाट वंश के अंतिम शासक हरसिंह देव को हराया था। किसने हराया था? गयासुद्दीन तुगलक ने। हरि सिंह अपने शासनकाल में एक समाज सुधारक के रूप में प्रसिद्ध रहा। हरि सिंह जिनका नाम है हरि सिंह, इनको समाज सुधारक भी कहा जाता है। इसको गयासुद्दीन तुगलक ने हराया था। गयासुद्दीन तुगलक के बाद कौन बनेगा शासक? मोहम्मद बिन तुगलक बनता है। दिल्ली सल्तनत में तुगलक वंश की शुरुआत ही होता है गयासुद्दीन तुगलक से, और फिर फिरोज शाह तुगलक बनता है शासक। मोहम्मद बिन तुगलक के समय बिहार का सूबेदार प्रांतपति मजदुल मुल्क था। कौन था? एमबीटी के समय एमबीटी मोहम्मद बिन तुगलक। एम से मोहम्मद हो रहा है, एम से मजदुल मुल्क हो रहा है, दोनों ठीक है ना, इसको ऐसे याद रखना। मजदुल मुल्क था मोहम्मद बिन तुगलक के समय बिहार का सूबेदार। टफ क्वेश्चन पूछना होगा तो ऐसी चीज़ें आपसे पूछा जाएगा। मोहम्मद बिन तुगलक के समय तिरहुत को, तिरहुत कौन सा इलाका हो गया? अभी अगर तिरहुत प्रमंडल देखें या वो, तो उसमें कौन कौन से आते हैं? उसमें आता है दोनों चंपारण, पश्चिमी पूर्वी, पूर्वी या पश्चिमी दोनों चंपारण, मुजफ्फरपुर, ये सब इलाके आते हैं। ओके, तो तिरहुत, तिरहुत के समय मोहम्मद बिन तुगलक के समय तिरहुत को सॉरी तुगलकपुर नाम दिया गया। क्या नाम दिया गया? तुगलकपुर, है ना। तिरहुत को क्या नाम दिया गया? तुगलकपुर नाम दिया गया। यहाँ से मोहम्मद बिन तुगलक का एक सिक्का प्राप्त हुआ है। ऐसा माना जाता है कि फिरोज शाह तुगलक ने राजगृह यानी राजगीर के जैन मंदिरों को दान दिया था।
तुगलक काल में बिहार की राजधानी बिहार शरीफ थी। इस समय का प्रमुख शासक, प्रमुख प्रशासक मलिक इब्राहिम, मलिक बयां को माना जाता है, जिसका मकबरा बिहार शरीफ में ही स्थित है। तेरह सौ चौरानवे ईस्वी में ख्वाजा जहां बीमार, बिहार का सूबेदार नियुक्त किया गया सुल्तान नसरुद्दीन महमूद के द्वारा। किसके द्वारा? सुल्तान नसरुद्दीन महमूद के द्वारा तेरह सौ चौरानवे ईस्वी में बिहार का सूबेदार किसको नियुक्त किया गया? ख्वाजा जहां को, है ना। अगला है कि लोधी काल में बिहार पर नूहानी अफगानों की स्थिति सुदृढ़ हो गई। नूहानी अफगानों की बात कर रहा है। सिकंदर लोधी ने चौदह सौ पंचानवे से छियानवे ईस्वी में दरिया खां नूहानी को बिहार का प्रशासक नियुक्त कर दिया। सिकंदर लोधी ने किया था दरिया खां नूहानी को। शेर शाह सूरी, शेर शाह सूरी सासाराम के जागीरदार हसन खां सूर का पुत्र था। शेर शाह का बचपन का नाम फरीद खां था। ये भी बहुत बार पूछा है। फरीद खान ने तलवार से एक शेर को मार डाला था। उसकी इस बहादुरी से प्रसन्न होकर बिहार का अफगान शासक सुल्तान मोहम्मद बहार खां लोहानी ने उन्हें शेर खां की उपाधि प्रदान की थी। पंद्रह सौ चौंतीस में शेर शाह ने सूरजगढ़ के युद्ध में बंगाल के शासक गयासुद्दीन महमूद को हराया था। गयासुद्दीन महमूद कहाँ का शासक था? तो बंगाल का शासक था। कब हराया इसको? इसको हराया पंद्रह सौ चौंतीस ईस्वी में। छब्बीस जून पंद्रह सौ उनचालीस को इसने चौसा बक्सर के युद्ध में मुगल शासक हुमायूं को हराया। कब हराया? छब्बीस जून। ये डेट इसलिए याद रखना, बीपीएससी कभी कभी माथा घूमता है बीपीएससी का तो वो ये भी पूछ लेगा। पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में हुमायूं को हराया। चौसा के बक्सर के समीप है, जहाँ पर गंगा जी बिहार में प्रवेश करती है, वही ये जगह है। शेर खां चौसा की लड़ाई में विजय प्राप्त करने के बाद शेर शाह की उपाधि धारण कर सिंहासन पर विराजमान हुआ। और जब ये चंदेरी का युद्ध लड़ रहा था, एक कहानी बताता हूँ। चंदेरी का युद्ध लड़ रहा था मोहम्मद बाबर और किसके बीच था? बाबर और मेदिनी राय। कौन थे? बाबर और मेदिनी राय के बीच में जब चंदेरी का युद्ध हो रहा था तो मुगलों की तरफ से लड़ रहा था शेर शाह, शेर खां, है ना। इसने क्या बोला था उस समय कि एक दिन ऐसा आएगा जब मैं इन मुगलों को मैं भारत के बाहर खदेड़ दूंगा, और इसने सच कर दिखाया, है ना। तो शेर खां चौसा की लड़ाई में विजय प्राप्त करने के बाद शेरशाह की उपाधि धारण करके सिंहासन विराजमान हुआ। ये भी पूछता है किस युद्ध में उसने बोला था, तो उसको याद रखना चंदेरी का युद्ध। चौसा में पराजित होने के एक वर्ष बाद ही हुमायूं द्वारा 1540 ईस्वी में कन्नौज तथा बिलग्राम के निकट फिर एक युद्ध के लिए शेरशाह को ललकारा गया। इसे बिलग्राम या कन्नौज का युद्ध दोनों ही कहा जाता है। बिलग्राम के युद्ध के 17 मई 1540 ईस्वी के नाम से जानते हैं और इसमें शेरशाह की फिर से विजय हो गई।
10 जून 1540 को आगरा में विधिवत रूप से शेर शाह का राज्याभिषेक हुआ। शेर शाह ने अपने शासनकाल में पटना का दुर्ग बनवाया और इस नगर को पुनः पंद्रह सौ इकतालीस में बिहार की राजधानी बना दिया। तारीख़ दाऊदी, जिसकी रचना अब्दुल्लाह ने की है। तारीख़ दाऊदी पुस्तक के बारे में आपसे पूछ सकता है क्योंकि इसमें शेर शाह का बहुत ही समृद्ध इतिहास है। तारीख़ दाऊदी के अनुसार शेर शाह ने पटना को राजधानी बनाने के लिए यहाँ दुर्ग का निर्माण भी करवाया। शेर शाह का मकबरा सासाराम में स्थित है, जिसके निर्माण कार्य का आरंभ स्वयं शेर शाह ने किया, जबकि पूरा इस्लाम शाह ने करवाया था। इस्लाम शाह शेर शाह का बेटा था, इसके बाद यही शासन किया। इसकी एक और खासियत है, इस्लाम शाह ने जो इस, अ, स, अ, कानून है, मुस्लिम कानून है शरिया, उसका, अ, क्या बोलते हैं उसको, उसको संहिताबद्ध करवाया था। ऐसा नहीं होना चाहिए, इस्लामिक कानून का एकीकरण किया था, है ना। संहिताबद्ध मतलब कहने का मतलब कोड बनाना, जैसे कोड ऑफ कंडक्ट बनाया जाता है ना, वैसे ही कोड बना, मतलब अब लिख दिया गया कि इस सज़ा के लिए, इस ये, इस मतलब अपराध के लिए ये सज़ा दी जाएगी, इस अपराध के लिए ये सज़ा दी जाएगी, इस अपराध के लिए ये सज़ा दी। इससे क्या होगा, और सब लोग इसको फॉलो करेंगे। इससे क्या होगा, एक अपराध के लिए अलग तरह की सज़ा दो आदमी को नहीं दिया जा सकता। तो इस्लाम शाह का ये भी योगदान है इस्लामिक लॉ के लिए, है ना। शेरशाह द्वारा सुलेमान करारानी को बिहार के सूबेदार मुक्ता का पद प्रदान किया गया था। शेरशाह द्वारा सूरवंश की स्थापना की गई तथा देश में डाक प्रथा का प्रचलन उन्होंने ही आरंभ करवाया। शेरशाह सूरी एक दूरदर्शी कुशल प्रशासक था। उसने अपने शासनकाल में एक बेहद विशाल ग्रैंड ट्रंक रोड, जिसको जीटी रोड कहते हैं, का निर्माण करवाया और यातायात की व्यवस्था सुगम की थी। इससे वे दक्षिण भारत को उत्तर भारत से जोड़ना चाहता था। शेरशाह ने 1542 में मालवा पर आक्रमण की और किया तथा 1543 में उस पर विजय प्राप्त कर लिया। मल्लू खां मालवा का शासक था, जिसकी उपाधि कादिर शाह की थी। और शेर शाह के समय में कर व्यवस्था बहुत ही अच्छा था। जैसे शेर शाह का मान लो ये साम्राज्य है, इधर कलकत्ता हो गया, इधर बंगाल हो गया, और यहाँ पर कौन सा हो गया, यहाँ पर सिंध का प्रदेश हो गया जो पंजाब, पाकिस्तान के पास है। तो पता है पूरे उत्तर भारत में, उत्तर भारत में इसका शासन था। पूरे उत्तर भारत में दो ही जगह पर कर लगता था व्यापारियों को, एक जब वो यहाँ से इंटर कर रहे हैं साम्राज्य में, एक जब वो यहाँ से इंटर कर रहे हैं। बाकी पूरे साम्राज्य में कोई भी कर व्यवस्था कहीं पर किसी से, किसी व्यापारी से सीमा शुल्क पर नहीं वसूली जाती थी, यानी कि आबाद था व्यापार, है ना। मारवाड़ अभियान के दौरान शेरशाह राठौर राजपूतों की वीरता उनके श्रेष्ठ पराक्रम से काफ़ी प्रभावित हुआ। उसे कहना पड़ा कि एक मुट्ठी भर बाजरे के लिए वह हिंदुस्तान की बादशाहत खो बैठेगा। शेरशाह अड़सठ वर्ष की आयु में 1540 में सिंहासन पर बैठा। हालांकि वह केवल पाँच वर्ष तक राजगद्दी पर रहा, लेकिन इतने ही समय में उसने ऐसा कार्य किया कि इतिहास में अमर हो गया। पाँच साल ही काफ़ी होते हैं। शेरशाह ने पंद्रह सौ इकतालीस में पाटलिपुत्र को पटना नाम से पुनर्स्थापित किया। रोहतासगढ़ का किला और दिल्ली का किला ए कुहना नामक मस्जिद उसी ने बनवाई है।
पुरानी किला जो है दिल्ली का, उसको देखने जाना, दिल्ली में अगर आप रह रहे हो तो अच्छी जगह है घूमने के लिए। शेरशाह ने किसानों की दशा सुधारने और राज्य की आय निश्चित करने के उद्देश्य से भूमि व्यवस्था में कई महत्वपूर्ण सुधार किए। भूमि के माप के लिए उसने बत्तीस अंक वाला सिकंदरी गज और सन की डंडी, सन एक लकड़ी होता है, का प्रयोग किया। कबूलियत तथा पट्टा प्रथा की शुरुआत उसी ने की। पट्टा प्रथा क्या होता है मैं समझा देता हूँ। जैसे ये पट्टा है, इस पर लिखा गया A V I N A S H, मेरा नाम लिख दिया अविनाश, है ना, पट्टा पर लिख दिया मेरा नाम। और इसमें लिखा जाएगा इसके पास इतनी ज़मीन है, इस ज़मीन का पैमाना मतलब क्या बोलते हैं उसको, इस ज़मीन का लोकेशन ये है, ज़मीन की चौहद्दी ये है, पूरब में मिस्टर ए रहते हैं, पश्चिम में, दक्षिण में मिस्टर बी रहते हैं, है ना, ऐसे ही मिस्टर सी रहते हैं। ये चौहद्दी हो गया। तो इससे क्या होगा, इससे पट्टे पर किसान का नाम, ज़मीन का नाप, ज़मीन का प्रकार, ज़मीन कितना उपज देती है, इस ज़मीन से कितना कर लिया जाएगा, ये सब लिखा होता था, है ना। उसका हुलिया तक किसान का लिख देते थे जिससे पहचाना जा सके कि ये किसान कौन है। इस चीज़ को याद रखना। इसको पट्टा कहते थे। पट्टा से क्या होगा कि धांधली कम हो जाएगी। क्या हो जाएगा? धांधली कम हो जाएगी पट्टा से। ओके, तो यही था पट्टा। पट्टा प्रथा की शुरुआत की और उसने पैदावार का लगभग एक तिहाई भाग लगान के रूप में वसूला। एक बट्टा तीन भाग, एक एक बट्टा तीन को भी याद रखना, पता चल जाएगा। एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कितनी बार। शेरशाह ने एक अत्यंत विकसित मुद्रा व्यवस्था प्रचलित की। उसने पुराने घसे पीटे सिक्के के स्थान पर शुद्ध चांदी चांदी का रुपया, रुपया ही नाम था उस समय भी, ओके ना, तो उसने शुद्ध चांदी चांदी का रुपया चलवाया था, ओके। और रुपया 180 ग्रेन, तांबे का दाम 380 ग्रेन का होता था तांबे का दाम। और इसके अतिरिक्त उसने दाम के आधे, चौथाई और सोलहवें भाग के भी अनेक सिक्के चलाए। जैसे एक का चरन्नी भी होता है, पच्चीस पैसा भी होता है, पचास पैसा, एक ही पैसा का अलग अलग भाग है नहीं ये, तो उसी तरह के सिक्के उसने चलवाए। चांदी का रुपया और तांबे के दाम में एक अनुपात चौंसठ का अनुपात था, है ना। शेरशाह द्वारा एक दिन सैनिक के कार्य के निरीक्षण के दौरान एक हथगोला फट गया और जिससे वो बुरी तरह घायल हो गया और 22 मई 1545 को उसकी मृत्यु हो गई। इसमें दो कहानी है, देखो एक तो ये कहानी है, लेकिन सबसे जो मान्य कहानी उसमें है कि कालिंजर का किला जहाँ पर आक्रमण कर रहा था शेरशाह, तो उसी दौरान किले से एक हथगोला जो होता है वो टकरा के वापस आ गया, है ना, फटने की जगह। और शेरशाह जहाँ पर खड़ा था वहाँ पर बारूद की ढेर लगी हुई थी, तो वो शेरशाह के समीप आके फट गया और वो मारा गया था। यही है कहानी कालिंजर के किले के दौरान, आक्रमण के दौरान मरा था ये, युद्ध के मैदान में। शेरशाह की मृत्यु के बाद उसका पुत्र जलाल खां इस्लाम शाह के नाम से 27 मई 1545 ईस्वी को गद्दी पर बैठा। इसका पुत्र का असली नाम क्या था? जलाल खां। उसने नाम क्या कर लिया? इस्लाम खां, इस्लाम शाह।
मुगल काल में बिहार है अगला। बिहार महान अफगान सम्राट शेरशाह द्वारा स्थापित सूर वंश के पतन के बाद बिहार अफगानों का अधीन बना रहा। इसमें ताज खां करनानी, करारानी, अफगानी नाम है ये सारे, सुलेमान खां, दाऊद खां करारानी आदि प्रमुख रहे। इन लोगों ने बिहार पर अपना नियंत्रण 1580 तक बनाए रखा, जब तक अकबर ने पूरी तरीके से कब्जा नहीं कर लिया तब तक। अगला है कि सुलेमान खां ने पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी से पंद्रह सौ बहत्तर तक शासन किया और अपने अधिकार क्षेत्र का उड़ीसा तक विस्तार किया। सुलेमान खान ने उसने तत्कालिक मुगल सम्राट अकबर के साथ सम्मानपूर्वक व्यवहार बनाए रखा, लेकिन उसके पुत्र दाऊद खां करारानी ने अकबर के प्रति अहंकारी रवैया अपनाया। फलतः मुगल शासक अकबर ने पंद्रह सौ चौहत्तर, fifteen seventy four, fifteen seventy four, fifteen seventy four में, इसको बार बार मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि दसियों बार पूछा है इसको, में बिहार पर आक्रमण किया और पंद्रह सौ छिहत्तर में पटना पर अधिकार कर लिया। कहाँ पर? पटना में कब अधिकार किया है? पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में आक्रमण किया, पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में, फिफ्टीन सेवेंटी फोर में। तथा दाऊद खां इस नगर से पलायन कर गया। दाऊद खां करारानी बिहार का अंतिम अफगान शासक था। बिहार का अंतिम अफगान शासक दाऊद खां करारानी था। पंद्रह सौ ईस्वी तक, अस्सी तक बिहार को मुगल साम्राज्य का एक प्रांत घोषित कर दिया गया। अभी ऊपर आया था ना, पंद्रह सौ अस्सी तक अफगानियों का बिहार में कब्जा रहा, लेकिन पंद्रह सौ अस्सी के बाद मुगलों का संपूर्ण रूप से सत्ता स्थापित हो गया। अकबर द्वारा नियुक्त बिहार के प्रांतपतियों में राजा मान सिंह अधिक प्रसिद्ध हैं। किसको बनाया गया था बिहार का प्रांतपति? बहुत सारे बने, उसमें मान सिंह सबसे प्रसिद्ध हैं, जिन्होंने पंद्रह सौ सतासी से पंद्रह सौ चौरानवे ईस्वी के दौरान मुगल सत्ता को सुदृढ़ किया। उन्होंने गिधौर, खड़गपुर, भोजपुर के स्थानीय सरदारों को पराजित किया। रोहतास को उसने अपनी राजधानी बनाई थी। किसने? मानसिंह ने। मानसिंह ने रोहतास को अपनी राजधानी बनाई थी। जहांगीर के शासनकाल में खोखरा देश छोटा नागपुर के क्षेत्र पर मुगलों का अधिकार स्थापित हो गया। अब बीपीएससी का नजर जाएगा तो कभी क्या पूछेगा कि निम्न से खोखरा देश के नाम से किसको जाना जाता था मध्यकाल में? तो खोखरा देश का मतलब क्या हो गया? छोटा नागपुर का इलाका, छोटा नागपुर पठार जो है खनिज से भरा हुआ इलाका छोटा नागपुर, उसी को कहते थे। इस क्षेत्र के हीरे की खान पर मुगलों का नियंत्रण स्थापित हुआ। जहांगीर की आत्मकथा तुजुके जहांगीरी में इस क्षेत्र में सोने की प्राप्ति का उल्लेख मिलता है। सोलह सौ इक्कीस ईस्वी में जहांगीर ने राजकुमार परवेज को बिहार में प्रांतपति नियुक्त किया था। कब नियुक्त किया था? सोलह सौ इक्कीस ईस्वी में। इसके बाद यह पद केवल कुमारों को ही दिया जाने लगा। सत्रह सौ दो में औरंगजेब अपने प्रिय पौत्र राजकुमार अजीम को बिहार का सूबेदार नियुक्त किया था। उसने पटना को अजीमाबाद का नाम दिया। राजकुमार अजीम ने पटना का क्या नाम रखा? अजीमाबाद। ओके, और उसका पुनर्निर्माण भी करवाया, पटना का पुनर्निर्माण करवाया अजीम ने। बाढ़, बाढ़ जगह है, बाढ़ में राजकुमारी अजीम, राजकुमार अजीम को अजीम उस्सान की उपाधि दी गई थी। औरंगजेब की मृत्यु के पश्चात बहादुर शाह 1707 से 1712 ईस्वी तक मुगल शासक रहा। उसने अजीमुस्सान को पुनः बिहार का सूबेदार बना दिया। 1711 ईस्वी में फर्रुख सियर बंगाल से बिहार चला। फर्रुख सियर पहला मुगल सम्राट था जिसका राज्याभिषेक पटना बिहार में 1713 ईस्वी में हुआ था। उसका शासनकाल 1712 1719 तक रहा। इसके बाद मोहम्मद शाह रंगीला आ जाता है। 1733 ईस्वी तक बंगाल के नवाब द्वारा बिहार, बंगाल और उड़ीसा का प्रत्यक्ष शासन ग्रहण कर लिया गया। किसके द्वारा? बंगाल के नवाब द्वारा। अंग्रेजों की सत्ता स्थापित होने तक यह स्थिति वैसे के वैसे ही कायम रही थी। किसके द्वारा? बंगाल, बिहार, बंगाल के अंदर बिहार पूरा पूरी आ गया था। 1733 ईस्वी में बंगाल के नवाब ने बिहार और उड़ीसा को अपने अंदर अधिग्रहित कर लिया। बिहार में चेर वंश, पाल वंश के पतन के बाद पाल वंश की स्थापना किसने की थी? गोपाल ने की थी 780 ईस्वी के आसपास। और धर्मपाल और धर्मपाल जो शासक हुआ है जिसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय को स्थापना की थी, वो सब पाल वंश के ही हैं। तो पाल वंश के पतन के बाद बिहार में राजनीतिक और स्थिरता के दौर में कुछ क्षेत्रों पर जनजातीय राजाओं का वर्चस्व स्थापित हुआ। इन जनजातियों में चेर जनजाति प्रमुख थे। चेर जनजाति थे जिन्होंने बिहार पर शासन किया। चेरों के द्वारा बारहवीं शताब्दी में पश्चिमी बिहार, चंपारण और मुजफ्फरपुर के क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया, किया जा चुका था। कहाँ कहाँ पर? जैसे चौकोर बाल बिहार है, है ना, तो इसके किस इलाके पर? इसके इस इलाके पर, है ना, इस इलाके पर। चंपारण मुजफ्फरपुर के क्षेत्रों पर अधिकार किया जा चुका था। चंपारण और मुजफ्फरपुर, अगर ये बिहार है, ये बीच से गंगा बह रही है, तो ये इलाका मुख्य रूप से हो गया, है ना। सोलह सौ ग्यारह में उज्जैन, उज्जैनों तथा चेर राजाओं के मध्य युद्ध हुआ, जिसमें नारायण मल्ल के नेतृत्व में उज्जैनी वंशीय राजा विजय हुए। चेर वंश के राजा फूलचंद्र को जगदीशपुर भोजपुर के मेले को आरंभ करने का भी श्रेय दिया जाता है। भोजपुर के मेले को किसने शुरू किया था? चेर वंश के राजा थे फूलचंद्र, उन्होंने ही शुरू किया था। मेदिनी राय पलामू क्षेत्र में चेरों का प्रमुख, सबसे प्रमुख शासक रहा। 1660 ईस्वी में चेर राजवंश के प्रमुख प्रभुत्व वाले क्षेत्रों में पर मुगलों का अधिकार हो गया था 1660 ईस्वी में। ओके, बिहार में नुहानी वंश चौदह सौ पंचानवे छियानवे में दरिया खां नुहानी सिकंदर लोदी द्वारा बिहार का सूबेदार नियुक्त हुआ। यह अपने पद पर 1523 ईस्वी तक बना रहा, 1523 तक। इसके पश्चात इसका पुत्र बहार खां नुहानी प्रशासक नियुक्त हुआ। कौन बना इसके बाद? बहार खां नुहानी शासक बना, दरिया खां नुहानी के बाद। 1526 ईस्वी में पानीपत की प्रथम लड़ाई के बाद बहार खां ने बिहार को स्वतंत्र शासन स्थापित किया तथा सुल्तान मोहम्मद शाह नुहानी की उपाधि धारण की। प्रथम पानीपत की जो प्रथम लड़ाई हुई है उसके बाद बहार खां ने बिहार में स्वतंत्र स्थापित कर लिया सत्ता।
बहार खां 1526 में कनकपुर के युद्ध में इब्राहिम लोदी को हरा दिया था बहार खां ने। बहार खां के बाद फरीद खां शेरशाह के संरक्षण में उसका पुत्र जलालुद्दीन उर्फ जलाल खां बिहार में नूहानी वंश का अंतिम शासक बना था शेरशाह के संरक्षण में। ओके, तो ये बिहार से संबंधित मध्यकाल के फैक्ट थे। अगर आपको और भी मध्यकाल से पढ़ना हो तो इसी चैनल पर आपको मिल जाएगा, जिसमें हमने kbc nano की जो बुक आती है उससे पूरा मध्यकाल complete किया, उसमें बहुत सारा कंटेंट है। ओके, ये परीक्षा संबंधी कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं। उसके बाद हम लोग क्वेश्चन भी complete करेंगे इसी Video में। Video पसंद आ रहा हो तो लाइक ज़रूर करना और Video को शेयर कर देना थोड़ा सा जहाँ भी हो। हुमायूं ने चुनार दुर्ग पर प्रथम बार आक्रमण 1532 ईस्वी में किया था। ये इसमें वो फैक्ट रहते हैं ना, परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो डायरेक्ट डायरेक्ट सीधे सीधे पूछे जाते हैं एग्जाम में। नालंदा बिहार का विध्वंस बख्तियार खिलजी ने किया था। शेरशाह सूरी ने पहले हजरत आला की उपाधि धारण की, फिर बाद में सुल्तान की। पटना को प्रांतीय राजधानी शेरशाह ने ही बनवाया था। तेरहवीं शताब्दी में गयासुद्दीन बलबन ने तिरहुत के राजा से युद्ध किया था। बख्तियार खिलजी के समय बिहार शरीफ तुर्की शासन का प्रमुख केंद्र था। बख्तियारपुर शहर का संस्थापक बख्तियार खिलजी को माना जाता है। सल्तनत काल में फिरोज शाह तुगलक ने सबसे ज़्यादा नहरों का निर्माण करवाया था। मलिक अलाउद्दीन जानी इल्तुतमिश द्वारा नियुक्त बिहार का प्रथम सरदार था। इल्तुतमिश के द्वारा नियुक्त कौन था? मलिक इब्रा मलिक अलाउद्दीन जानी। 1616 ईस्वी में मनेर पटना में इब्राहिम खां द्वारा निर्मित मखदूम शाह दौलत का मकबरा बिहार के मध्यकालीन इतिहास में मुगल स्थापत्य कला का सर्वश्रेष्ठ नमूना है। कौन सा? 1616 ईस्वी में मनेर में बनाया गया है पटना में मखदूम शाह दौलत जी का मकबरा बनाया गया है। ये बिहार के मध्यकालीन इतिहास से मुगल स्थापत्य कला का सर्वश्रेष्ठ नमूना है। किसने बनवाया था? इब्राहिम खान ने बनवाया था। बाज बहादुर को जहांगीर कुली खान की उपाधि प्राप्त थी। अगला है कि मुगल शासक अकबर ने चित्रकारी के लिए कारखानों का निर्माण करवाया था। ये कब पूछा है? ये सिक्सटी सिक्स bpsc में पूछा था। सल्तनतकालीन शासक बलबन ने रौह और लख्त की नीति अपनाई थी। मुगल काल में पित्रादुरा शैली, पित्रादुरा शैली क्या होता है कि पत्थर से पत्थर से फूल बना बना के, जैसे मान लो एक ढांचा मैंने ये बनाया, अब इसमें जो इसमें अंदर लाल कलर का, मान लो लाल कलर का इसमें फूल बनाना है, तो ये कलर नहीं होगा, ये लाल कलर का पत्थर होगा जिसको मैं काट के इस ढांचे में डाल दूंगा, है ना। मेरी ड्राइंग बहुत ख़राब है, जैसे ये पेड़ है तो यहाँ पर कोई पत्ती है तो ये पत्ती पत्थर का बना होगा अलग कलर का, है ना। यहाँ पर कोई है तो ये भी अलग कलर का बना होगा, यहाँ पर है तो ये अलग कलर का होगा। सर्च करना पेत्रादुरा शैली, जिससे दिमाग में छप जाए। ताजमहल में इसी का यूज़ किया गया बनाने में, इसीलिए ताजमहल अद्भुत है।
तो पितादुरा में, पितादुरा का संबंध दीवारों में अर्ध कीमती पत्थर जड़कर फूलों की नक्काशी करने से है। कीमती पत्थरों को जोड़ जोड़ कर फूलों की नक्काशी किया जाता था। तुगलक काल में बिहार की राजधानी बिहार शरीफ थी। तुगलक काल में बिहार की राजधानी क्या थी? तो बिहार शरीफ थी। अलाउद्दीन खिलजी ने भू राजस्व उपज का आधा लगभग 50% भाग निर्धारित किया था कर के रूप में। शेरशाह सूरी के समय वन बटा तीन, एक बटा तीन भाग, और अलाउद्दीन खिलजी के समय में सीधे सीधे 50%। भू राजस्व की दरें संभवतः इसके काल में सबसे ऊंची थी। जैनुल आबदीन को कश्मीर का अकबर कहा जाता है। जैनुल आबदीन को जैनुल आबदीन ने मध्यकालीन कश्मीर में 1420 से 1470 ईस्वी तक शासन किया था। अकबर के शासनकाल में इलाहाबाद में 40 स्तंभ युक्त मंजिल के निर्माण में 5000 से 20,000 लोगों द्वारा 40 साल तक काम करने का वर्णन ब्रिटिश व्यापारी और यात्री विलियम फिंच ने किया। विलियम फिंच ने बताया है कि वहाँ पर लगभग 20,000 लोग 40 साल तक काम करते रहे थे, तब जाके अकबर का किला इलाहाबाद वाला बन पाया था, प्रयागराज वाला। भारत में कागज़ का प्रयोग 12वीं सदी से प्रारंभ हुआ। ये सभी बीपीएससी में क्वेश्चन पूछे गए, इसलिए शॉर्ट फॉर्म उसको दे दिया है। 31 दिसंबर 16 ईस्वी को इंग्लैंड के महारानी एलिजाबेथ ने 1599 में स्थापित ईस्ट इंडिया कंपनी को पूर्व के साथ व्यापार करने का अधिकार पत्र दिया। जिसमें भारत में अकबर का शासन था। हुमायूं ने चुनार के दुर्ग पर प्रथम बार आक्रमण 1532 में किया था। ओके, चलो अब क्वेश्चन शुरू करते हैं। 18 क्वेश्चन है, सबको complete करेंगे एक एक करके। तो पहला क्वेश्चन क्या है? पहला है कि पचरिनकारी, इसको पित्रादुरा शैली या नाम याद रखना, निम्न से किससे संबंधित था? इसका आंसर क्या हो जाएगा? दीवारों में अर्ध कीमती पत्थर जड़कर फूल की नक्काशी करने से संबंधित है पित्रादुरा शैली। दूसरा है किस मुगल शासक ने चित्रकारी के लिए कारखाने बनवाए थे? तो दूसरा क्या आंसर हो जाएगा? अकबर ने बनवाए थे। तीसरा है किस दिल्ली सुल्तान ने रक्त और लौह की नीति अपनाई थी? तो बलबन ने अपनाई थी। बी आंसर हो जाएगा तीसरे का। चौथा है कि दिल्ली के किस सुल्तान ने सबसे ज़्यादा नहरों का निर्माण करवाया था? तो फोर का क्या आंसर हो जाएगा? चौथे का आंसर हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक ने करवाया था। इसने अस्पताल भी बनवाए थे, खैराती अस्पताल। पांचवा एक मुगल चित्रकला किसके नेतृत्व में अपने शीर्ष बिंदु पर थी? ये तो यूपीएससी में ही पूछा गया 2019 में, इसमें 2019 का यूपीएससी का क्वेश्चन देख लेना, तो जहांगीर के काल में। पांचवा का ए हो जाएगा। छठा क्वेश्चन है कि मध्यकालीन भारत में मनसबदारी व्यवस्था क्यों लागू की गई थी? राजस्व एकत्रित करने के लिए, सैनिकों की सुगमता से भर्ती हेतु, धार्मिक सद्भाव की स्थापना हेतु, स्वच्छ प्रशासन सुनिश्चित करने के लिए। तो सैनिकों से संबंधित था ये प्रणाली। छठा का आंसर बी हो जाएगा। और ये अकबर ने शुरू किया था मनसबदारी प्रथा। ओके, हर हर जो कोई कोई भी शासक, कोई भी आदमी व्यक्ति जो था ना अकबर के शासनकाल में, वो कोई ना कोई मनसब का पद प्रदान किया गया था उसको, यानी कि मनसबदार था वो। और ये कहाँ से लिया था अकबर ने? तो ये लिया था अकबर ने मंगोलों से।
इस प्रणाली को क्या कहा जाता था मंगोलों के द्वारा? मंगोलों की सैन्य प्रणाली को क्या कहा जाता है? दशमलव वाली सैन्य प्रणाली। ये क्वेश्चन है, इसीलिए मैं बता रहा हूँ। तो मंगोलों की जो दशमलव आधारित सैन्य प्रणाली थी, उसी से अकबर ने मनसबदारी प्रथा को लिया था। मनसबदार, है ना? मनसबदार में क्या होता था? जात और सवार होता था। जैसे मान लो कोई एक ए नाम का इंसान है, इसको हमने बोला कि आपको पाँच हज़ार की मनसबदारी दी जाती है, तो जात क्या होगा? जितना इसको रुपया मिलेगा सरकार से। मान लो इसको पाँच हज़ार के सैनिक रखने के लिए उसको मान लो पचास हज़ार रुपया मिला। सवार क्या होगा? ये कितने घोड़ों की संख्या रखेगा इसके अंदर में, कम से कम मान लो इसको एक हज़ार का सवार दे दिया गया, तो ये ए नाम का इंसान जिसका पाँच हज़ार का मनसबदार प्रदान किया गया है, इसके पास पचास हज़ार के करीब में रुपया इसको हर साल मिलेंगे और इसको एक हज़ार सैनिक हमेशा युद्ध के लिए तैयार रखना होगा किसी भी हालत में। मनसबदार कौन हो गया? ए हो गया। इसका मनसबदारी कितने का मिला हुआ है? पाँच हज़ार का मिला हुआ है या पचास हज़ार का मिला हुआ है या दस हज़ार का मिला हुआ मनसबदारी। इसको खर्च करने के लिए सैनिकों को पचास हज़ार रुपया मिलेगा, जिसको क्या कहा जाता था? इसको जात कहा जाता था। और सवार का मतलब क्या होगा? कम से कम एक हज़ार सैनिक ये जरूर रखेगा अपने अंदर हमेशा रेडी टू वॉर। तो मनसबदारी प्रथा सैनिकों की सुगमता से भर्ती के लिए था। आप लोग कितना समझे पता नहीं, मैंने कोशिश की है समझाने की एक थोड़ा सा, वैसे डिटेल में नहीं पढ़ना है, जिनका ऑप्शनल नहीं है उनको डिटेल में नहीं पढ़ना है। बस ये याद रखना, मनसबदारी प्रथा अकबर के द्वारा शुरू की गई थी भारत में। कहाँ से ली थी उसने? मंगोलों की सैन्य सैन्य पद्धति से ली थी, दशमलव प्रणाली। कश्मीर घाट के अंतिम मुस्लिम शासक कश्मीर घाटी होगा यूसुफ शाह चक, जिन्हें मुगल सम्राट अकबर द्वारा बिहार में निर्वासित किया गया था, कहाँ पर दफन है? तो सातवां का क्या आंसर हो जाएगा? डी हो जाएगा, नालंदा में उनका समाधि है, जो भी है। किस सुल्तान ने जमीन में फसल की नपाई का आधा राजस्व के रूप में वसूल किया था? तो किसने किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। आठ का क्या आंसर हो जाएगा? सी। बाजार प्रणाली जो है, बाजार नियंत्रण प्रणाली अलाउद्दीन खिलजी का ही है, जिसमें क्या है, हर चीज़ का दाम फिक्स कर दिया गया कि इससे ज़्यादा आप किसी भी चीज़ का दाम नहीं ले सकते, है ना। तो ये बाजार नियंत्रण प्रणाली किसकी है? अलाउद्दीन खिलजी की ही है। और पीडीएस प्रणाली, पब्लिक में अन्न बांटने का वगैरह वगैरह चीज़ों का प्रणाली भी इसी ने शुरू किया था सल्तनत काल में। बीपीएससी क्वेश्चन है ये। कश्मीर का अकबर किसको कहा जाता है? तो जैनुल आब्दीन को, सुल्तान जैनुल आब्दीन को। नौ का डी हो जाएगा। दस नंबर है कि यह कथन किसका है कि अकबर के शासन में इलाहाबाद में चालीस स्तंभ युक्त मंजिल के निर्माण में पाँच हज़ार से बीस हज़ार लोगों ने चालीस साल तक काम किया था। तभी आया था विलियम फिंच ने बोला था। दस का सी आएगा। जब भी विलियम फिंच आए तो अकबर को जरूर याद करना। भारत में कागज़ का प्रयोग कब प्रारंभ हुआ? तो ग्यारह का क्या आंसर हो जाएगा? ग्यारह का हो जाएगा बारहवीं शताब्दी में। कागज़ दुनिया में सबसे पहले चीनियों ने बनाई थी। बारह नंबर क्वेश्चन है कि भारत में किसके शासनकाल में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ था? ये बहुत बार पूछा है। तो बारह का क्या आंसर हो जाएगा? बी, अकबर के शासनकाल में गठन हुआ था।
बिहार का प्रथम मुस्लिम विजेता कौन था? तो तेरह का क्या आंसर हो जाएगा? तेरह का आंसर हो जाएगा सी, बख्तियार खिलजी। नालंदा बिहार का विध्वंस किसने किया था? तो इसका क्या आंसर हो जाएगा चौदह का? चौदह का आंसर हो जाएगा बख्तियार खिलजी ने किया था। इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार नियुक्त किया था किसको? तो पंद्रह का क्या आंसर हो जाएगा? अभी किया है हमने, मलिक जानी को। सोलह है कि हुमायूं ने चु, चुनार दुर्ग पर प्रथम बार आक्रमण कब किया था? तो सोलह का क्या आंसर हो जाएगा? ए, पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि शेरशाह द्वारा चलाए गए चांदी के रुपया और तांबे के दाम में क्या अनुपात था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा सत्रह का? सत्रह का आंसर हो जाएगा ए, यानी कि एक अनुपात चौंसठ का था। चांदी का एक तो चौंसठ का, तांबे का चौंसठ सिक्का लगाना पड़ेगा। औरंगजेब ने बिहार में किस प्रा, किसे प्रांतपति और सूबेदार नियुक्त किया था? तो अठारह का आंसर हो जाएगा अजीमुस्सान को नियुक्त किया था। तो आज का वीडियो हमने complete कर दिया, बिहार का मध्यकालीन भारत एक वीडियो में complete कर दिया हमने। वीडियो कैसा लगा जरूर बताना, है ना, फीडबैक जरूर देना चाहिए, इसी हिसाब से आगे की गाड़ी चलती है। कमेंट करके पसंद आया तो लाइक करना, लाइक का बटन है, डिसलाइक का भी बताना ना पसंद आया तो, लेकिन कारण बताना। Okay, thank you.